हेलो फ्रेंड्स हमारी चैनल डेली हिल टिप्स पे आपका स्वागत है अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीचिए और साथी वेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिल सकें दोस्तों आज मैं आपका बताओंगी चेहरे पर से टांके के दाग यानि के स्टिचर्स मार्क्स को हटाने के लिए घरेलू नुस्के दोस्तों किसी एक्सिडेंट, सरजरी या फिर चोट लगने की वज़ा से शरीर पर निशान पर सकते हैं ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है कुछ समय में चोट तो ठीक हो जाती है घाप भी भजाता है लेकिन उसके निशान लंबे समय तक हमारी शरीर पर ही जगा बना लेते हैं अगर ये निशान जहरे या फिर किसी ऐसी जगा पर हो जहां पर सब की नजर जाती हो तो वो और भी परिशानी वाली बात हो जाती है और इन स्टीचर्स, मार्क्स और छोट की निशान से चुटकारा पानी के लिए लोग मार्केट में मिलने वाले तरहा तरहा के प्रोड़क्ट्स यानि की क्रीम और लोशन कर इस्तेमाल करते हैं लेकिन ये प्रोड़क्ट्स काफी ज्यादा महंगे होते हैं जिसे काफी ज्यादा लोग effort नहीं कर पाते हैं इसलिए आप कुछ home remedies यानि की घरीलू पायों को अपना कर भी चोट के निशान से कुछ ही हफतों में छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए जानते हैं क्या है वो घरीलू पाय जिन से आप आसानी से और सस्ते में अपने चोट के निशान को घराब कर सकते हैं सबसे पहला है खीरा दोस्तों खीरा निशान को मिटाने के साथ साथ तवचा को भी मुलायाम करता है ये निशान को हलका करने के साथ साथ निशान के आसपास की सूखी स्किन को नमी प्रदान करता है इसके लिए आप खीरे का पेस्ट बनाकर उसे निशान पर लगाएं घाप के निशान को कम करने के लिए ये बिस्ट उपाय है नीमबू और टमाटर दोस्तों नीमबू और टमाटर में विटामिन सी अधिक होता है जो की स्किन की दाग और धबे हटाने में काफी उपियोगी है इसके लिए आप नीमबू और टमाटर को मिलाकर एक पेस्ट तयार करें अब इसे निशान वाली जगापर लगाकर आदे घंटे के बाद अपने चेहरे को धोलें दोस्तों इस देशी नुस्खे से जहां पर भी आपको निशाने वहां पर निशान आसानी से खत्म हो जाएगा शहर्द का इस्तेमाल इसके लिए आप एक चमच शहर्द में थोड़ा सा ओट मिल मिलाएं और कम से कम एक चमच पानी मिलाकर पेस्ट बना ली उसके बाद इस पेस्ट को अपने चोट पर लगाएं और जब ये सूख जाएगा तो इसे अच्छे से धोलें कुछ ही समय में आपको बदलाव नजर आने लगेगा दोस्तों प्यास चोट के निशान हटाने में काफी असरदार होता है इसमें पायर जाने वाले तत्वत दाख को हलके कने में बहुत ही मनदगार होते हैं इसके लिए आप एक प्यास को काट लीजिए और उसका जूस निकाल लीजिए फिर इस जूस को अपने निशान पर लगाएं कुछ ही दिनों में आपका निशान हलका हो जाएगा वसे बता दें कि आप इस प्रक्रिया को दिन में दो से तीन बार कर सकते हैं चोट के निशान मिटाने के लिए पुदीने की पत्यों का प्रयोग कर सकते हैं पुदीने की पत्तों को पीस कर इसका रस निकाले और अब इस रस को चोट के निशान में लगाने से निशान साफ हो जाते हैं कोकुआ बटर का इस्तिमार जिस जगा पर आपको निशान है उसे कोकुआ बटर से नम कर लें फिर उस जगा को हलके हातों से सरकीडार मोशन में घुमाएं दिन में तीन से चार बार ऐसे मसाज करिए ऐसा करने से जल्दी फाइदा होता दिखाई देगा चहरे से निशान को हटाने के लिए चंदन पॉडर एक बढ़िया ही घरेलूर उसका है जी हाँ दोस्तों इसके लिए आप चंदन पॉडर में गुलाचल मिला लें और साथ में दो चमश दूद भी डाल लें इसका एक गाड़ा पेस्ट बनाकर निशान पर लगाएं कुछी दिनों के इस्तिमाल से निशान गायब हो जाएंगे दोस्तों अलोवेरा का गुदा यानि कि अलोवेरा का जल निकाल लीचिए फिर इसे निशान वाली जगापर लगाकर मसाज करें इस प्रक्रिया का राथ को इस्तिमाल करें मसाज करने के बाद सो जाएए इस से अच्छा पाई नाम मिलेगा साथ ही दोस्तों ये आपके चेहरे के बाखी के दाख़ दबूं को हटाने के लिए भी बहुत ये अच्छा नुश्का है आप इसके लिए भी सेट फाई कर सकते हैं बेकिंग सोडा का इस्तिमाल दोस्तों अगर आप अपने त्वचा में मौचूद निशान को जल से जल हटाना चाहते हैं तो आप बेकिंग सोडा का इस्तिमाल करें इसके लिए आप एक चमच बेकिंग सोडा में तीन चमच पानी मिलाईए अब इस मिक्षन को निशान वाली जगाप लगाएं और कुछ मिनिट तक स्क्रब करें ध्यान रखें की निशान को ज्यादा ना रगड़ें जब ये अच्छे से सूख जाएगा तो इसके बाद आप इसे गुनगुने पानी से धूलीचिए दोस्तों चेहरे या फिर किसी भी हिस्से में अगर आपको चोट के निशान और दाग धबे हटाने हैं तो इसके लिए आप रात को मिती दाना पानी में भीगो कर रख दीचिए और सुबाई से पीस कर इसका लेप निशान पर लगाईए फिर इसे आदे गिंटे के बाद धूलीचिए इसके इस्तेमाल से कुछी दिनों में दाग गयब हो जाएंगे पुराने निशान को मिटाने के लिए दूद में तिल और आमले को पीस कर इसमें गुलाब जल की चार बुने मिलाएं अब इस लेप को सोनी से पहले अपनी चोट पर लगा लीचिए इसके कुछी दिनों के इस्तेमाल से आपको फर्ट नजर आएगा दोस्तों नीम्बू का रस मुलतानी मिटी और गुलाब को अच्छे से मिलाकर एक पेस्ट तयार करें और इसे फिर चोट के निशान पर लगा दें सूख जाने के बाद पानी से धोलीचिए इससे भी आपको काफी फर्ट नजर आएगा तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने आपको कुछ ऐसे उपाय बताया है जिनकी मदद से आप निशानों से आसानी से छुटकारा पास सकते हैं लेकिन दोस्तों एक बात याद रखें ये निशान एकदम से ही नहीं जाते हैं इसके लिए आपको थोड़ा सबर करना चाहिए जिससे आपको चोट से आए निशान से आराम से छुटकारा मिल जाएगा यदि आप चाहे कि आपका चोट का निशान एक दिन में ही चला जाए तो ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि निशान तवचा पर होता है जिसके कारण आपको कई बार नहीं बलकि हमेशा ही धहर्य से काम लेना पड़ता है क्योंकि निशान धीरे धीरे ही जाते है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें साथ ही इस वीडियो को सोशल मीडिया पर भी शेर करें आपको और भी health related और healthy relationship tips चाहिए तो आप हमारे website mydailyhealthtips.in पर विजिट करिए website के link वीडियो के description में दी जा रही है Friends, thanks for watching this video इसी तरह के और भी अच्छे-चे beneficial videos मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी तब तक के लिए take good care of yourself Thank you, Bye